एक मंत्र बताती हूँ लोगों को मैं, मतलब ये मंत्र जो मुझे मेरे गुरु से मिला है, तो अगर ये बोलते हुए अगर लोग जल चढ़ाएं तो इससे बहुत बढ़िया रिजल्ट है।
हम्म।
मैं आपको बताती हूँ। ओम इल्लम वल्ले मधुरे सिद्धाया सोम सुंदर राजाधिराजाया अरुणाचले सवराया नमः शिवाया बाबा श्री शिवाया स्वाहा। ये मंत्र इतना पावरफुल है ना, लोगों को इसकी नीड है। ये मंत्र अपने आप में संपूर्ण संपूर्ण मंत्र है, इससे ऊपर कुछ नहीं है। जैसे महामृत्युंजय जाप होता है ना, ओम रोम झूम सा, ये अपने आप में एक संपूर्ण मंत्र है। जिसको कोई बीमारी होती है, अकाल मृत्यु होती है, उसको बचाने के लिए हम ये मंत्र करते हैं। ऐसे ही ये मंत्र है हमारा।
अभी हम बात करते हैं संतान की, जिनके घर में बच्चे नहीं हैं तो वो शिव के लिए कौन सा उपाय करें कि उनके घर में बच्चों की किलकारियां गूंज जाएं?
देखो ये जो मंत्रा मैंने आपको बताया है, हरिओम सोम सोमाय नमः, हरिओम मंगंगाराय नमः, हरिओम बुध बुधाय नमः, हरिओम बृहस्पति बृहस्पताय नमः, हरिओम शुक्र शुक्राय नमः, हरिओम शनि शनिचराय नमः, हरिओम राहु दावे नमः, हरिओम केतु केतवाय नमः, हरिओम घृणी सूर्य देवाय नमः।
हम्म।
ये मंत्र करते हुए डेली आप जल चढ़ा के आइए, हो ही नहीं सकता संतान ना हो,
हम्म। ओ, चाहे किसी को कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, ऐसा करने से
क्योंकि वो तो दे सृष्टि के रचयिता हैं, वो तो देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब जिस श्रद्धा से चढ़ाओगे वो होगा ही होगा।
हम्म।
अब नौ के नौ ग्रहों को बैलेंस कर रहे हो तो सारे ग्रह तो आपको आपको ब्लेस कर रहे हैं, कैसे संतान नहीं होगी?
होगा ही। हम्म। हम्म। हम्म।
संतान जरूर होगी।
अभी आपसे बात करते हुए मेरे दिमाग में एक और बात आई, जब हम शिवालय में जाते हैं, मोस्टली सब लोग शिव पे जल चढ़ाने जाते हैं, जल या फिर कच्ची लस्सी या फिर दूध जो भी चढ़ाते हैं। उनके शिवालय के जो इर्द गिर्द जैसे माता गौरी होती हैं, कार्तिकेय जी बैठे हुए होते हैं, उनकी छोटी छोटी प्रतिमाएं होती हैं, गणपति जी होते हैं और साथ ही नंदी जी भी होते हैं।
हम्म हम्म।
तो लोग क्या करते हैं, उनको शिव को तो जल चढ़ाते ही चढ़ाते हैं, गणेश जी पे भी गड़वी एक गड़वी जल उड़ेल दी, कार्तिकेय जी पे उड़ेल दी, और इवन वो नंदी जी के ऊपर भी, चाहे गर्मी है चाहे सर्दी, वो पानी डालते ही डालते। तो क्या ऐसा करना चाहिए?
ये सिस्टम है, ये सिस्टम है। सबसे पहले जैसे जो शिवालय होता है ना, पहले राइट साइड डालते हैं, फिर लेफ्ट साइड जल डालते हैं, फिर सेंटर में डालते हैं, फिर शिवालय पे डालते हैं, फिर परिवार को डाला जाता है।
हम्म।
तो ये सिस्टम से, ये सिस्टम है डालने का।
अच्छा। अच्छा, तो आ, अब हम बात करते हैं शिव की आरती की और शिव की पूजा की। क्या शिव को जल चढ़ाने की या फिर उनकी कोई विशेष पूजा, या फिर हम जैसे जल चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाते हैं, जब भी हम शिवालय, मोस्टली शिवालय 24 घंटे खुले रहते हैं, लेकिन कई जगह 12 बजे के बाद शिव को जल नहीं चढ़ता, कई मंदिर बंद हो जाते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो शिव की पूजा किसी भी प्रहर की जा सकती है या फिर कोई विशेष टाइम है, सिर्फ उसी टाइम पे आप शिव की पूजा कर सकते हैं?
देखो सुबह ही होता है, सुबह तो शिव जी की पूजा सबसे ज़्यादा योग कारक होती है।
हम्म।
शाम को भी लोग करते हैं जो तकलीफ़ में होते हैं, है ना।
हम्म।
अब जैसे मैं कुछ रेमेडीज़ आपको ये बताती हूँ, किसी का कोई ग्रह इतना ख़राब हो गया, मृत्यु के बेड पे पड़ा है वो बंदा, तो हम क्या करते हैं, सवा किलो जो मूली होती है उसके पत्ते हटाकर उसके साइड पे रखवाते हैं बेड के, फिर अगले दिन जाके हम उसको शिव जी के मंदिर में शिवालय में चढ़वा के आते हैं।
हम्म।
ताकि वो कष्ट जो है भगवान को हम दे के आते हैं कि इसकी मृत्यु जो टल जाए।
हम्म।
ऐसे ही हम मशरूम भी चढ़वाते हैं। ट्यूसडे से लेकर हम ट्यूसडे तक पूरे आठ दिन कंटिन्यूसली हम मशरूम भी चढ़वाते हैं कि आप जाओ मिट्टी के कूलर में मशरूम चढ़ा के आओ तो भी आपका मृत्यु तुल्य कष्ट खत्म हो जाएगा। पर ये मंगलवार से लेकर मंगलवार तक करना होता है। ऐसे ही हम बहुत सारे उपाय हैं जो करवाते हैं, जो शिव जी से ही हमारे ठीक हो जाते हैं, उनकी ही दान पुण्य करने से ठीक हो जाते हैं।
तो शिव अपने आप में इस सृष्टि का आधार है और इस सृष्टि का अंत भी जो है शिव माने जाते हैं। तो शिव को अगर हम खुश कर देते हैं, शिव की अगर हम उपासना करते हैं, तो निश्चित ही हमारे जीवन से बहुत सारी जो बाधाएं हैं वो चली जाती हैं।
बिल्कुल। अभी एक उपाय मैं आपको और बताती हूँ। कोई बच्चा था, काफ़ी बच्चा बीमार था, सीरियस था, यानी कि पेरेंट्स लिटरली रो रहे थे कि डॉक्टर ने जवाब दे दिया।
जी। हम्म। हम्म।
मैं कहा सात दिन सात बैंगन जो भरते वाले होते हैं, बच्चे का हाथ लगवा कर या उसके ऊपर से एंटी क्लॉक उतार कर शिवालय में बारह बजे जाके ऐसे खड़े करके आने आपने और हाथ जोड़ के आने कि जाने अनजाने हमसे कोई गलती होगी हमें माफ़ करो। लेकिन सेवन डेज़ कंटिन्यूसली, सात दिन बाद वो बच्चा बिल्कुल ठीक है, हेल्दी है, वेल्दी है और उसके पेरेंट्स ने मुझे बहुत बहुत thanks बोला, बिकॉज़ मैं चाहती हूँ आप लोगों का भी फ़ायदा हो और ये लोगों को पता ही नहीं है रेमेडीज़ का, इससे बहुत लोगों को फ़ायदा होगा।
हम्म। फायदा होता है।